हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कद्दू की खट्टी मीठी सब्जी। बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। kaddu ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में हम दो टेबल स्पून तेल ले लेंगे। यहाँ पर मैं सरसों के तेल का यूज़ कर रही हूँ। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे hing और hing डालते ही हम इसमें डालेंगे चार सूखी lal mirch. अब यहाँ पर मैंने लिया है हाफ टेबल स्पून panch poran, उसे भी यहाँ पर डाल करके अब इसे हम तेल में अच्छे से भून लेंगे ताकि मस, मस, जो मसाले हैं वो थोड़े सौंधे हो जाए, उनमें सौंधापन आ जाए। अब यहाँ पर मैंने आधा किलो कद्दू लिया है। कद्दू को मैंने अच्छे से धुल करके इसे टुकड़ों में कट कर लिया है। कद्दू को यहाँ पर हम तेल में डाल देते हैं। तो धीमे धीमे करके मैं यहाँ पे कद्दू को तेल में डाल दे रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर मीडियम पे रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम सब्जी को पकाएंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब यहाँ पर हम टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेते हैं ताकि जो सब्जी हमारी वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। अब गैस इसे एक बार मिला लेंगे और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो पर करके सब्जी को ढक देंगे पाँच मिनट के लिए ताकि जो सब्जी हमारी कद्दू हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाते हैं फ्रेंड्स। सब्जी हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है, इसे एक बार मिला लेते हैं और इसे मिलाते ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से सूखे मसाले। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून dhaniya pawdet डाल देते हैं हम। तो दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर dhaniya pawdet डाल दिया। एक टेबल स्पून इसमें Red chilli powder डालेंगे, हाफ टेबल स्पून इसमें haldi pawder डालेंगे और हाफ टेबल स्पून इसमें garam masala डालेंगे। एक टेबल स्पून aamchur pawder डालेंगे और दो टेबल स्पून यहाँ पर चीनी डालेंगे। आमचूर और चीनी से ही जो ये सब्जी है बहुत ही खट्टी लग खट्टी मीठी बनती है, तो इसे स्किप मत कीजिएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो कद्दू पर अच्छे से कोट हो जाए। और इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं हाफ कप पानी ऐड करूँगी। सब्जी को हमें सूखा ही रखना है, बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं बनाना है। इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और मिक्स करने के बाद हम गैस की फ्लेम को लो पर कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे ढक करके 10 मिनट के लिए पका लेंगे ताकि सब्जी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। 10 मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स, ढक्कन हटाते हैं और आप देख सकते हैं जो हमारी सब्जी है वो बन करके तैयार हो गई है। oil पूरी तरीके से सेपरेट हो गया है सब्जी से। एक बार इसे मिला लेते हैं। देखिए सब्जी कितनी अच्छी लग रही देखने में, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है सब्जी से। और अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और चलिए सब्जी को हम सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी कद्दू की खट्टी मीठी सब्जी बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक।